बड़ी और एहम खबर के साथ प्रोटेम स्पीकर रगुबीर कादियन के आवास पर पहुंच रहे हैं स्पीकर आपको बदा दे प्रोटोकोल आज प्रोटेम स्पीकर की तौर पर वधानसभा की कारवाई चलाएंगे रगुबीर कादियन सुबा 10 बजे राजपार प्रोटेम स्पीकर की शपत दिलवाएंगे और राजभवन में प्रोटेम स्पीकर शपत दिलेंगे वधायकों को शपत दिलवाएंगे प्रोटेम स्पी और इसे पर जादा जानकारी के लिए हमारे स्टेट है जुतिंदर चौधरी जोड़ चुके हैं जुतिंदर जी आज से जो है विधानसभा सत्री की शुरुवात हो रही है सभी विधायकों का शपत दिलाए जाएगे लेकिन उससे पहले प्रोटेम स्पीकर को राजपाल शपत दिलाएंगे क्या कुछ ताज़ा अपडेट है इस पर देखे बिलकुल इस वक्त हम प्रोटेम स्पीकर बने रगभीर काज़ान के आवास पर मौजूद है जहां पर आप देख सकते हैं कि जो स्पीकर प्रोटोकॉल के तहट जो गाडिया आनी चाहिए जो पुलिस कर्मिया आने चाहिए वो यहां पर पहुँच चुक है और प्रोटेम स्पीकर के तौर पर अपसे कुछ ही देर बाद जो राजपाल बंडारू दत्यात्रे राजभ जो विधायकों का जो शपत ग्रहन है वो प्रोटेम स्पीकर कराएंगे और नए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का जो चैन है वो यहां पर कराते हुए नजर आने वाले हैं क्योंकि नई सरकार बनी है तो ऐसी स्थिती में राजपाल का अभिभाशन भी देखने के लिए मि हैं और अगर हम बात करें इस वक्त अपसे कुछी देर बाद रगवीर कादियान अपने आवाज से बाहर निकलेंगे और राजभवन में जा करके जो प्रोटेम स्पीकर की शपत लेते हुए नजर आने वाले हैं इस बार कम विधान सभा के अंदर बहुत बदला हुआ प्र वो सदन के अंदर देखने के लिए मिलेंगे अभै चोटाला जो अमूमन सदन के अंदर जो है सुर्कियां बटोटे होए नजर आते थे जिस परकार से वो मुद्दे उठाते थे इस बार सदन के अंदर नहीं होंगे उनके बेटे अरजुन चोटाला यहां पर रहने वाले ह युवा विधायक के तौर पर अगर हम बात करें इस बार जो आदित्ते सुर्जे वाला है वो यहां पर देखने के लिए मिलेंगे और इसी के साथ-साथ-40 कुल मिलाकर के नए ऐसे विधायक हैं कुल-90 की संख्या में से 40 ऐसे विधायक हैं जो पहली बार विधान सभा और अगली जो जनरेशन के जो नेता है जो विधायक चुन करके आए हैं उनको इस बार हम देखेंगे कि विधान सभा के अंदर किस तरीके से अपने मुद्दो को उठाते हुए नजर आते हैं सत्ता पक्ष विपक्ष के बीच में किस तरीके की चर्चा देखने के लिए मिल नेता है ये वो विधायक है जिनकी सतर साल से अधिक की उमर है तो ये कहा जा सकता है कि जहां युवा जो विधायक है वो इस सदन में देखने के लिए मिलेंगे तो अपने आप में जो राजनीती के जो दिगज है जो वरिश नेता के तोर पर भी है और अब ये कह सकते हैं क कि दूसरी तरफ अगर हम बात करें अभी तक भी कॉंग्रिस ये तै नहीं कर पाई है कि उनके विधायक दलका नेता कौन होगा अब ये देखना है कि वहाँ सिटिंग प्लान किस तरीके का देखने के लिए मिलता है वरिस्ता के आधार पर हाला कि सिटिंग प्लान जो है वो ज नजर आने वाले स्पीकर डिप्टी स्पीकर का चैन कराते होई भी नजर आने वाले जी बिलकुल जुकंदर जी पहली बार नहीं होगा जब रगवीर कादियन को जो है प्रोटिम स्पीकर कि शप दिलाए जाएगी से पहले भी 2014-2019 में उन्होंने जो है 19 पत कि शप दिलाई पासे जो कि लगतार दो से तीन बार विधायक बने हैं तो इस बार विधानसमा में हंगामा भी बराबर का हो सकता है क्योंकि सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के पास अनुभरवी जो एमेलेस हैं वो ज्यादा है देखे बिलकुल आपने जीट कहा अपने आप में भारते जन्ता पार्टी ने अपने दम पर 48 सीट लेकर क्या आई हो ये पहली बार है और ये अब इतिहास के पन्नों के अंदर दर्ज हो चुका है हरियाना के अंदर कोई सरकार दो बार सत्ता में रही हो और उसके बाद तीसरी बार उसे लगातार मौका दिया हो यानि हैट्रिक का मौका दिया हो ये रिकॉर्ड भी भारते जन्ता पार्टी के पास ही इस सरकार के जो नतीजे आए है जो विधायक जीत करके आए है उसके ब विधान सबा के अंदर किस प्रकार से मुद्ध- उठाएंगे। वो देखना होगा किस तरीके से उनकी भूमी का जो है नए विधायक के तोर पर होगी क्योंकि इससे पहले विधान सबा के अंदर ये चलन देखने के लिए मिला था। कि जो अच्छा विधायक जो है विधान सभा के अंदर मुद्दे उठाता था तो उसको जो है रिवार्ट देने का काम भी किया जाता था इनाम देने का काम किया जाता था अब भी यह देखना है कि नए विधायकों में से ऐसे कौन-कौन से विधायक सामने निकल करके आते हैं उनको उन्हों ने उनकी जो भूमिका है उसको देखते होई ने इनाम दिया गया था अब ये देखना है नए विधाएकों में से वह कौन होगा जहां तक वरिश विधायकों की बात की जैसा कि हम आपको बता भी रहे थे कि बुपेंदर हुड़ा आपने आप में वरिश विध में सबसे जादा जीतने वाले विधायकों में या तो रग्बीर काद्यान का नाम है अनिल क कादर चाह करें वरिश्ट विदायक है उनकी संख्या भी है अगर हम बात करें कृश्ञन पवार भी इसी तरीके के वरिश्ट विदायक है जो करीब 5-6 जीट करके आ चुके है अनुभवी जो विदायक है वो अब इस बार जीते हैं और उन्हें जो है विदान सबाम में जब वो पहुंचेंगे तो किस तरह से बहस होती है किन मुद्धों को उठाया जाएगा उस पर सबी के नजर बने रहेगी फिलाल आप बने रहे हैं हमारे साथ बहुत शुक्रिया फिलाल के लिए